हम सबसे पहले अब देखेंगे अम्ल वर्षा क्या होती है। तो अम्ल वर्षा जो है वो सामान्य जो वर्षा का जल है वो थोड़ा सा अम्लीय होता है। अगर मान लीजिए कि वहाँ पर पीएच मान 5.6 से छः होता है या 5.6 से कम हो जाता है तो वायुमंडल में प्रेजेंट जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो वर्षा के जल के साथ क्रिया करके कार्बोनिक अम्ल का निर्माण कर लेती है। जैसे यदि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड है और ये जल के साथ क्रिया कर लेगा तो H2O plus C O two is equal to H two C O three बनता है, तो कार्बोनिक एसिड बना। इसी तरह से ये जो कार्बोनिक एसिड है जब ये वातावरण में विघटित होता है तो H plus एवं बाइकार्बोनेट आयन में विघटित हो रहा है। जब कभी वर्षा के जल का पीएच मान 5.6 से भी कम होता है, हम जानते हैं कि पीएच मान यदि 7 से कम है तो ये अम्लीय विलयन हो जाता है, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि यदि वर्षा के जल का पीएच मान 5.6 से कम हो जाता है तो यहाँ पर ये अम्लीय वर्षा का रूप ले लेते हैं। अम्लीय वर्षा के रूप में पृथ्वी पर लगातार जो है वो अम्ल पृथ्वी पर बढ़ता जा रहा है और नाइट्रोजन और सल्फर के जो ऑक्साइड होते हैं ये बहुत सारे उद्योगी उद्योगों से उत्पन्न हो रहे हैं और कोयले या तेल के दहन से भी मुक्त होते हैं। तो ये जो ऑक्साइड्स होते हैं नाइट्रोजन के, सल्फर के, यही ऑक्साइड जो है वातावरण में उपस्थित जो वर्षा के जल के साथ क्रिया करके नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड का निर्माण कर लेते हैं और ये भी अम्लीय वर्षा का कारण बनते हैं। यानी बारिश के जल का पीएच मान 5.6 से कम होने का जो रीज़न है वो ये सारे अम्ल होते हैं, H two S O four, H N O three या कार्बोनिक एसिड, ये सभी मिलकर अम्ल वर्षा का कारण बनते हैं। प्राकृतिक स्रोत में जैसे अगर जीवाणु अभिक्रियाओं की बात करें या बहुत सारे ज्वालामुखी प्रक्रिया होती हैं, बहुत सारे मानवीय क्रियाकलाप होते हैं, पेट्रोलियम, कोयला, लकड़ी, इन सब के दहन से, इन सब के में होने वाले रासायनिक अभिक्रियाओं से सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ये सारे प्रकृति में बनते हैं और प्रकृति को प्रदूषित लगातार करते रहते हैं। तो अब हम एच एन ओ थ्री कैसे बनता है प्रकृति में या बारिश के जल के साथ ये किस तरह से क्रिया करके नाइट्रोजन के ऑक्साइड के द्वारा बनता है, इसे हम समझेंगे रिएक्शन के द्वारा। तो जो एन ओ है, नाइट्रिक ऑक्साइड है, ये ऑक्सीकृत होता है N O plus two O two is equal to N O two plus oxygen बना, ओ टू बना। ये जो एन ओ टू है ये फिर से टू ओ टू से यानी ऑक्सीजन से क्रिया करता है तो ये बन जाता है एन ओ थ्री प्लस ऑक्सीजन यानी ओ थ्री, यानी यहाँ पर ओजोन भी बनता है। इसी तरह जो एन ओ टू है वो नाइट्रेट से क्रिया करता है, N O two plus N O three से बनता है एन टू ओ फाइव, फिर एन टू ओ फाइव जो है वो जल से क्रिया करके बना लेता है टू एच एन ओ थ्री।
तो ये एच एन ओ थ्री का बनना, इसे हम पहले भी देख चुके हैं, लेकिन चूंकि यहाँ पर हम अम्ल वर्षा के, अ, अम्ल वर्षा पढ़ रहे हैं इसलिए इसे हम फिर से देख रहे हैं कि किस तरह से नाइट्रिक अम्ल का निर्माण होता है और कैसे ये नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है वो प्रकृति में उपस्थित है, किन-किन कारणों से ये प्रकृति में होते हैं। दूसरा हम देखेंगे सल्फ्यूरिक अम्ल का बनना। तो सल्फ्यूरिक अम्ल जो है वो सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से बनता है। तो two S O two plus O two is equal to पहले बनेगा सल्फर ट्राइऑक्साइड यानी टू एस ओ थ्री। ये जो एस ओ थ्री है ये जल के साथ क्रिया करता है, S O three plus H two O is equal to H two S O four, sulphuric अम्ल का निर्माण हुआ। तो इस तरह अम्ल वर्षा में सल्फ्यूरिक अम्ल और एच एन ओ थ्री, कार्बोनिक अम्ल, ये सारे जो है वो सम्मिलित होते हैं। अब हम अम्ल वर्षा या एसिड रेन के दुष्प्रभाव के बारे में जानेंगे। पृथ्वी पर जब लगातार अम्ल वर्षा होती रहती है तो इससे, अ, जो बा-, बारिश का जल है वो नदी, झील, तालाब, इन सब में भी ये समाहित होता जाता है। तो जलीय जो जीव जंतु होते हैं वो अम्लीय जल में बहुत अधिक देर तक नहीं रह पाते हैं जीवित, तो ये जीव जंतु लगातार मरते भी जाते हैं। तो ये जो अम्ल है वो लगातार झील, तालाब, इसमें निचली सतह पर उपस्थित होते हैं और निचली सतह पर उपस्थित जो भारी धातुएं होती है, aluminium, manganese, lead, zinc, mercury, ये सबको घोल देते हैं। तो इन सबको घोलने के कारण ये विषैला हो जाता है पूरा जो जल है। ये सारे जो धात्विक लवण जब ज-, अ, पानी में घुल जाते हैं, क्योंकि अम्ल वर्षा के कारण पूरा जो जल है वो अम्लीय हो गया और अम्लीय होने के कारण जितने भी नीचे तली में उपस्थित विषाक्त जो धात्विक यौगिक होते हैं ये घुल जाते हैं जल में और इनके घुलने के कारण जीव जंतु, जलीय जो जीव जंतु हैं वो बहुत देर तक जीवित नहीं रह पाते हैं। दूसरा हम देखेंगे कि अम्ल वर्षा के कारण जो मिट्टी का पीएच मान है वो सात से कम हो जाता है। तो पेड़ पौधों की अच्छी वृद्धि के लिए मिट्टी का जो पीएच मान है वो प्रायः देखा गया है सात दशमलव पाँच से आठ दशमलव पाँच के बीच होना चाहिए। इस, अ, पीएच मान पर पेड़ पौधों की का जो वृद्धि विकास है वो बहुत अच्छी तरह से होता है। तो यदि अम्ल वर्षा होती है लगातार तो इस वजह से जो मिट्टी का पीएच है वो भी सात दशमलव पाँच से कम होता जाता है। तो ये वृद्धि, अ, तो ये पौधों की वृद्धि और विकास के लिए भी हानिकारक होने लगता है। दूसरा हमने कई बार, अ, पढ़ा अभी कि अम्ल वर्षा के कारण बहुत सारी जो पुरानी इमारतें हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो आगरा का ताजमहल है, बहुत सारे हमारे पुरातात्विक जो धरोहर हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, वो भी अम्ल वर्षा के कारण धीरे-धीरे क्षय होते जा रहे हैं, या तो उनका कलर खराब होता जा रहा है या तो फिर वो उन, लगातार वो क्षय होते जा रहे हैं, बिल्डिंग जो है वो लगातार खराब होती जा रही है। तो ये कैसे होता है, इसका जो रिएक्शन है वो हम समझेंगे। जो संगमरमर है, मार्बल है, उसमें कैल्शियम कार्बोनेट है। जब ये कैल्शियम कार्बोनेट एच के साथ क्रिया करता है तो कैल्शियम सल्फेट बना और जल बना। इसी तरह ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है जब नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करता है तो कैल्शियम नाइट्रेट बना और जल बना। तो ये सारे जो हैं वो कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम नाइट्रेट के बनने के कारण जल में घुल जाते हैं और धीरे-धीरे ये विलय होकर के बाहर निकलते जाते हैं। तो चूंकि ये क्षय होता जा रहा है, जल के साथ घुलनशील होने के कारण ये बाहर निकलता जा रहा है, तो बिल्डिंग जो है वो लगातार खराब होती जाती है। अम्लीय वर्षा के कारण पत्तियों को भी बहुत अधिक नुकसान पहुंचता है, पौधों की का जो वृद्धि विकास है वो भी रुक सकता है। इसी तरह से जो वर्षा के जल में घुलित अम्ल है, इसके कारण जो धातु होते हैं, प्रायः जो सोना है, चांदी है या कुछ जो क्रियाशील धातुएं होती हैं, वो लगातार अपनी चमक जो है वो खोते जाते हैं, क्योंकि अम्ल के साथ ये धातुएं जो है वो क्रिया कर लेती हैं। क्योंकि H two S O four, H N O three ये सारे प्रबल अम्ल होते हैं और यदि अम्ल वर्षा के कारण प्रकृति में इन अम्लों की अधिकता हो जाए तो ये जो धातु होते हैं वो अपनी चमक लगातार खोते जाते हैं जब ये अम्ल के साथ क्रिया कर लेते हैं। ताजमहल को बचाने के लिए भारत सरकार ने एक योजना शुरू की थी उन्नीस सौ पंचानवे में और इस योजना का नाम था ताज ट्रेपीजियम। ताज ट्रेपीजियम के अंतर्गत ताजमहल के चारों तरफ का जो क्षेत्र है, जिसमें कि आगरा तो है ही शहर आगरा, साथ ही मथुरा, फिरोजाबाद, यहाँ आसपास का शहर एक और है भरतपुर, इन शहरों में इस तरह की योजना को शामिल किया गया है। ट्रेपीजियम क्षेत्र के अंतर्गत जितने भी शहर हैं वहां पर जो उद्योग लगाए जाते हैं या उन उद्योगों में प्रायः प्राकृतिक गैस या एलपीजी गैस को उपयोग किया जाना शामिल किया गया है और प्रायः जो ऐसे जीवाश्म ईंधन है जिनका प्रयोग इन फैक्ट्रीज में किया जाता है उस पर रोक लगाया गया है। इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों को भी एलपीजी या कम सल्फर वाले ईंधनों का उपयोग करने के लिए बल दिया जा रहा है। साथ ही पाइपलाइनों के माध्यम से कुकिंग गैस उपलब्ध कराई जा रही है। इस क्षेत्र में चलने वाले जितने भी वाहन हैं उनमें कम सल्फर युक्त ईंधन का प्रयोग किया जा रहा है। अब हम इसे नियंत्रित कैसे कर सकते हैं इसके बारे में जानेंगे। नियंत्रण के लिए बहुत सारी योजनाएं तो बनी हैं, साथ ही हम अपने स्तर पर इसे कैसे नियंत्रित कर सकते हैं इसे भी समझेंगे। जैसा कि हमने देखा कि ये जो अम्ल वर्षा है वो वायु प्रदूषण का ही एक उत्पन्न साइड इफेक्ट है। तो वायु प्रदूषण को कम करने के लिए जिन जिन विधियों का हमने प्रयोग किया प्रायः वे सारी विधियां भी इसमें सम्मिलित होंगी, जैसे ऊंची ऊंची चिमनियों को लगाना, बड़े बड़े गैस चैम्बर को लगाना, जिससे कि धुएं के कण बाहर निकलने से पहले ही अधिशोषित हो जाए या अवक्षेपित हो जाए और कार्बन के पार्टिकल्स जो है वो पूरी तरह से वायुमंडल में ना फैलें। दूसरा है कि चिमनियों में ही कुछ इस तरह के विद्युत अवक्षेपक लगा दिया जाए जो कि सूक्ष्म कणों को बाहर निकलने ना दे और ये धुएँ के कण फैक्ट्री के अंदर ही रह जाए, बाहर ना निकले। बहुत अधिक उच्च विभव वाले धनावेशित या ऋणावेशित प्लेट लगा दिए जाए तो बहुत सारे अवक्षेपित जो कण होते हैं अपने अपने अपोजिट आवेश वाले जो चेम्बर हैं उस तरफ़ आकर्षित हो जाएँगे और ये धुएँ के साथ बाहर नहीं निकल पाते हैं। धुएँ और निष्कासित गैसों और जो वाष्पशील पदार्थ होते हैं उसको भी निकलने से पहले जल के द्वारा यदि उपचारित कर दिया जाए, क्योंकि ये प्रायः जल में घुलनशील होते हैं, तो जब इसे जल के साथ उपचारित कर दिया जाएगा तो भी ये वायुमंडल में मिलने से पहले बहुत अधिक मात्रा में फैल नहीं पाएँगे। धूम कोहरा या स्मॉग जो है वो एक तरह से कोलाइडी तंत्र होता है जिसका निर्माण वायुमंडल में कोहरा या धूम से मिलकर होता है। जैसा हमने पहले भी देखा कि कोहरा और धूम में प्रायः कार्बन पार्टिकल्स होते हैं, जल वाष्प के कण होते हैं। जब ये बहुत अधिक मात्रा में सम्मिलित हो जाते हैं वायु के साथ तो यही आगे चलकर धूम कोहरा स्मॉग का कारण बनते हैं और ये बहुत अधिक प्रदूषण फैलाता है। ये जानलेवा भी होता है। जैसे कि एक घटना की चर्चा हमने पहले भी की थी कि लंदन में इस तरह का स्मॉग बना था, तो ये किलर स्मॉग भी कहलाया उस समय, क्योंकि वहाँ पर चार हज़ार लोगों की जान भी गई। तो धुआँ और कोहरा, धुआँ यानी हो गया स्मोक और कोहरा यानी हो गया फॉग, तो स्मोक और फॉग मिलाकर होता है स्मॉग। तो ये जो स्मॉग है एस एम ओ जी, जिसमें स्मोक भी है और साथ में कोहरा भी है। धुएँ की प्रकृति के आधार पर स्मॉग को दो प्रकार से बांटा गया है। पहला है अपचायक धूम कोहरा या जिसे रिड्यूसिंग स्मॉग कहते हैं और साथ ही इसे क्लासिकल स्मॉग भी कहा जाता है। इस प्रकार का जो स्मॉग होता है इसमें सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है। ये सल्फर डाइऑक्साइड चूँकि ये अपचायक प्रकृति का होता है और इसी वजह से, इस कारण से ही, इसी प्रकार का जो स्मॉग है ये लंदन जो धूम कोहरा उत्पन्न हुआ था वो इसी वजह से हुआ था, क्योंकि वहाँ वायुमंडल में सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत अधिक बढ़ गई थी। यहाँ पर हम देखते हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो वाष्प के साथ संघनित हो जाती है और ये धूम का कारण बनती हैं। प्रायः उत्तरी भारत में नवंबर और दिसंबर में हम इस स्मॉग का अनुभव करते हैं, क्योंकि प्रायः उत्तरी भारत में बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ बहुत सारे औद्योगिक संयंत्र लगे हुए हैं, उद्योग हैं, तो इसकी वजह से वायुमंडल में लगातार सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो फैलती जा रही है और ये सल्फर डाइऑक्साइड वायुमंडल में उपस्थित धुआँ या कोहरे के साथ मिल करके स्मॉग का निर्माण करती हैं। तो अक्सर जो नवंबर या दिसंबर के महीने में जब वायु में जल वाष्प की मात्रा भी बहुत अधिक होती है तो वहाँ पर ये क्लासिकल स्मॉग का अनुभव किया जाता है। चावल की फसल को काटते समय वातावरण में भी ये फैलती है, तो वातावरण में फैलने वाले भूसी के कणों या कार्बन के कणों पर भी SO2 जो है वो जम जाता है और इसकी वजह से भी प्रदूषण फैलता है। इस भूसी के कणों को नष्ट करने के लिए किसान प्रायः उन्हें जला देते हैं। क्योंकि इसमें सल्फर डाइऑक्साइड बढ़ता जाता है तो इस वजह से उसे जला कर ही उसका निस्तारण किया जाता है। यहाँ पर जो सल्फर डाइऑक्साइड है ये भी जब ऑक्सीकृत होता है तो two S O two plus O two से क्रिया करके सल्फर ट्राइऑक्साइड बना, SO3 बना और ये सल्फर ट्राइऑक्साइड जब जल से क्रिया करता है तो H2SO4 बनता है। अब हम प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा या स्मॉग के बारे में और समझेंगे। इस प्रकार का जो धूम कोहरा होता है वो उसका जो मुख्य कारण है वो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन होता है या उसके जो ऑक्साइड्स होते हैं उसके कारण होता है। जैसा हमने देखा क्लासिकल स्मॉग जो है उसमें SO2 की सांद्रता अधिक होने के कारण इस तरह का स्मॉग उत्पन्न होता है और यहाँ जो हम देख रहे हैं प्रकाश रासायनिक स्मॉग, इसमें नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के जो ऑक्साइड होते हैं उसकी वजह से ये उत्पन्न होता है। प्रायः ये ऑक्सीकारक प्रकृति के होते हैं और इस तरह के जो स्मॉग का कारण है वो वाहन या उद्योगों से निकलने वाले जो धुएँ हैं या इनके, इनमें प्रयोग किए जाने वाले जो ईंधन है उसके दहन से जो धुआँ या गैस उत्पन्न होती है उसकी वजह से इस तरह का स्मॉग उत्पन्न होता है। घरों से निकलने वाले जो धुएँ हैं उस पर सूर्य के प्रकाश की क्रिया जब होती है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं प्रकाश रासायनिक क्रिया होती है। जैसे घरों में उत्पन्न होने वाले जो ईंधन से उत्पन्न होने वाले जो धुएँ होते हैं उसमें नाइट्रिक ऑक्साइड मेन कंपोनेंट होता है। तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जब प्रकाश के साथ क्रिया करता है तो H2 के साथ यह क्रिया करके उत्पन्न कराता है नाइट्रिक ऑक्साइड प्लस नवजात ऑक्सीजन। ये जो ऑक्सीजन परमाणु उत्पन्न हुआ है, नवजात ऑक्सीजन उत्पन्न हुआ है, ये आणविक ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है और ओजोन बना लेता है। जैसे नवजात ऑक्सीजन O2 plus O से बनता है ओजोन, तो ये ओजोन भी वायुमंडल में फैलता जाता है। तो NO और ओजोन की क्रिया के द्वारा नाइट्रोजन के परऑक्साइड भी बनते हैं और ऑक्सीजन भी बनता है। तो NO plus ozone यानी O3 इसकी क्रिया से बनता है NO2 plus O2। तो यहाँ हम देखते हैं कि किस तरह से घरों से निकलने वाले धुएँ या जितने भी उद्योग है उनसे निकलने वाले जो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के ऑक्साइड्स होते हैं, ये इनमें प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया होती है। यहाँ पर हम देखेंगे कि नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है, NO2 है या ऑक्सीजन होते हैं, ये ऑक्सीकारक होते हैं। ये ऑक्सीकारक है और वायुमंडल में उपस्थित जो प्रदूषित गैसेस होती है उसमें हम कुछ हाइड्रोकार्बन के भी गैसेस देखते हैं, जैसे कि मीथेन है, एथेन है। इनसे जब ये क्रिया कर लेते हैं, ये जो ऑक्सीकारक है जब मीथेन या एथेन जैसे हाइड्रोकार्बन से क्रिया कर लेते हैं तो बहुत सारे दूसरे प्रदूषक को उत्पन्न करते हैं, जैसे कि फॉर्मेल्डिहाइड है, एक्रोलिन है, परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट है।
फॉर्मेल्डिहाइड जैसे एच सी एच ओ है, एक्रोलिन यानी कि C H two double bond C H C H O है, peroxy acetyl nitrate C S three C O O O N O two. तो इस तरह से परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट जो बनता है ये भी इन्हीं ऑक्सीकारकों के कारण बनता है। अब इसका जो हानिकारक प्रभाव है इसके बारे में हम जानेंगे। जो पी ए एन है, परऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट जो होते हैं, ये आंखों में जलन उत्पन्न करते हैं, साथ ही श्वसन तंत्र पर भी बुरा प्रभाव डालते हैं। धूम कोहरा, जैसे हम बहुत अधिक फॉग या स्मोक के कारण ये धूम कोहरा बनता है, तो धूम कोहरे का जो भूरा रंग है वो प्रायः नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है उसकी वजह से ही होता है, क्योंकि नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है वो भूरे रंग के होते हैं। तो धूम कोहरा का जो रंग है वो हम देखते हैं भूरा है, तो इससे ही पता चलता है कि वायुमंडल में धूम कोहरा जो है उसमें कितनी अधिक मात्रा में नाइट्रोजन के ऑक्साइड घुले होते हैं। रबर में ओजोन के प्रति अत्यधिक बंधुता होती है, तो स्मॉग के प्रभाव में जो ये रबर है ये टूट भी सकता है। तो इस तरह से कुछ निर्जीव चीजों पर भी इस तरह के प्रदूषण का प्रभाव पड़ता है। ओजोन वाले जो स्मॉग होते हैं इससे ब्रोंकाइटिस यानी फेफड़े संबंधी बीमारी, श्वसन तंत्र संबंधी कई बीमारियां उत्पन्न होती है, पौधों की वृद्धि भी रुक जाती है। इसे हम दूर कैसे करेंगे, इसको नियंत्रित करने के लिए प्रायः जो ऑटोमोबाइल वाहनों के इंजन होते हैं उसमें उत्प्रेरकी परिवर्तक लगाए जाएं और इन उत्प्रेरकी परिवर्तकों के लगाने पर जो वायुमंडल में ऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन मुक्त होने की जो मात्रा है वो थोड़ी कम हो जाती है यदि उत्प्रेरकी कन्वर्टर को लगा दिया जाए। तो इस तरह के जो प्रदूषक है जिसमें ऑक्साइड हो या फिर हाइड्रोकार्बन है, ये इतनी अधिक मात्रा में वायुमंडल में फैल नहीं पाते हैं। दूसरा हम देखेंगे कि कुछ यौगिक जो है वायुमंडल में उसका छिड़काव किया जाता है तो बहुत सारे मुक्त मूलकों का निर्माण होता है और ये जो मुक्त मूलक होते हैं वो पहले से स्थित जो मुक्त मूलक है उससे संयोजित हो जाते हैं। तो मुक्त मूलक चूंकि बहुत अधिक क्रियाशील होते हैं तो मुक्त मूलक मुक्त मूलक जब आपस में क्रिया कर लेते हैं तो एक स्थायी जो पार्टिकल्स है वो बन जाता है। तो इस तरह से प्रदूषण को थोड़ा सा कम किया जा सकता है इस तरह के मुक्त मूलकों का वायुमंडल में छिड़काव करके।
क्लासिकल तथा प्रकाश रासायनिक स्मॉग में अंतर। क्लासिकल स्मॉग यह SO2 के ऑक्सीकरण के कारण उत्पन्न होता है। प्राप्त SO3 नमी के साथ संयुक्त होकर H2SO4 fog बनाती हैं, जबकि प्रकाश रासायनिक स्मॉग कुछ प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं के कारण होता है जब वायु में NO2 तथा हाइड्रोकार्बन होते हैं। दूसरा है क्लासिकल स्मॉग में कि यह ठंडी तथा आर्द्र दशाओं में बनता है, विशेष रूप से सर्दी में सुबह के समय पर।
प्रकाश रासायनिक स्मॉग विशेष रूप से गर्मी के मौसम में दोपहर के बाद गर्म, शुष्क तथा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में बनता है। क्लासिकल स्मॉग में SO2 और कार्बन की उपस्थिति के कारण यह अपचायक प्रकृति का होता है, जबकि प्रकाश रासायनिक स्मॉग में ओजोन तथा SO2 की उपस्थिति के कारण ऑक्सीकारक प्रकृति का होता है। इसमें धुआँ तथा कोहरा दोनों होता है क्लासिकल स्मॉग में, अतः इसके लिए स्मॉग शब्द उचित है। जबकि प्रकाश रासायनिक स्मॉग में कोई धुआँ या कोहरा नहीं होता है, अतः इसके लिए स्मॉग शब्द उचित नहीं है। क्लासिकल स्मॉग को लंदन में सन उन्नीस सौ बावन में देखा गया था, अतः इसको लंदन स्मॉग नाम दिया गया। जबकि प्रकाश रासायनिक स्मॉग सर्वप्रथम 1950 में लॉस एंजलिस में देखा गया, अतः इसका नाम लॉस एंजल्स स्मॉग रखा गया। क्लासिकल स्मॉग ब्रोंकाइटिस तथा श्वसन संबंधी समस्याएँ उत्पन्न करता है, जबकि प्रकाश रासायनिक स्मॉग आंखों में जलन उत्पन्न करता है।
अब हम समतापीय मंडल प्रदूषण के बारे में जानेंगे। वायुमंडल में 10 से 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक का लगभग 40 किलोमीटर मोटाई की जो परत होती है वो स्ट्रेटोस्फीयर कहलाती है। ये हमने पहले ही देखा। तो इस स्ट्रेटोस्फीयर में ऑक्सीजन के अलावा, या हम कहें कि ऑक्सीजन अणु के अलावा, यहाँ पर ऑक्सीजन का उत्तेजित अणु, ऑक्सीजन का उत्तेजित परमाणु, साथ ही आयनित ऑक्सीजन यानी इसे O plus कहते हैं, ये सभी अस्तित्व में रहते हैं। इसके साथ-साथ यहाँ पर ओजोन भी पाया जाता है। अर्थात यहाँ जो स्ट्रेटोस्फीयर का जो लेयर होता है इसमें ऑक्सीजन गैस के साथ-साथ बहुत सारे इसके जो दूसरे रूप हैं, चाहे आयन्स हो, परमाणु हो, अणु हो या ओजोन हो, ये सारी चीज़ें जो है इसमें सम्मिलित रहती हैं। तो यहाँ पर हम जानेंगे कि ये जो उत्तेजित ऑक्सीजन परमाणु होता है, ये उत्तेजित ऑक्सीजन परमाणु किस तरह से बनता है, कैसे ऑक्सीजन का विघटन होता है और किस तरह से ओजोन का निर्माण होता है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ऑक्सीजन का जो प्रकाश रासायनिक अपघटन होता है, तो ऑक्सीजन जब प्रकाश रासायनिक अपघटन करता है तो यहाँ पर ये दो ऑक्सीजन परमाणु में परिवर्तित होता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ओजोन के बनने को, यदि ओजोन बनता है तो वो किस तरीके से बन रहा है। ऑक्सीजन के तीन परमाणु आपस में क्रिया करके बनते हैं ऑक्सीजन अणु, साथ ही ऑक्सीजन का जो एक उत्तेजित परमाणु है वो यहाँ पर बनता है।
यहाँ पर हम देखते हैं कि जो उत्तेजित ऑक्सीजन अणु है, यानी यहाँ पर हम इसे O2 star के रूप में दर्शा रहे हैं, ये दृश्य प्रकाश के क्षेत्र में 636, 630 और पाँच सौ अंठावन एम एम तरंग लंबाई वाले जो विकिरण होते हैं उनका उत्सर्जन करते हैं। तो इस पूरे पार्ट को हम कहते हैं वायु दीप्ति, यानी इस तरह के जो विकिरण उत्पन्न होते हैं अलग-अलग तरंग लंबाई के, तो ये मिल करके बनाते हैं वायु दीप्ति। यहाँ जो ऑक्सीजन परमाणु है वो जैसे ही उस पर प्रकाश रासायनिक अपघटन होता है या जैसे ही उसमें प्रकाश की किरणें पड़ती हैं, फोटॉन्स पड़ते हैं, तो वह ऑक्सीजन आयन में परिवर्तित होता है, यानी ऑक्सीजन से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है, ऑक्सीजन आयन और साथ में इलेक्ट्रॉन बनता है। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो ऑक्सीजन परमाणु है वह उत्तेजित हो रहा है और उत्तेजित होकर इलेक्ट्रॉन त्याग देता है। जब ये इलेक्ट्रॉन त्याग देता है तो ऑक्सीजन का एक आयन बना O plus बनता है। जैसा कि हमने देखा कि ऑक्सीजन परमाणु उत्तेजित होकर ऑक्सीजन आयन बनाते हैं, इसी प्रकार से जो ऑक्सीजन परमाणु है वो आपस में संयोग करते हैं और ओजोन का निर्माण होता है। यानी इसी स्ट्रेटोस्फीयर वाले जो, अ, पोर्शन है यहाँ पर ओजोन गैस का भी निर्माण होता है। जो यूवी रेज होती हैं, ये ओजोन का जो अणु है, ओजोन का अणु फिर से यहाँ पर यूवी रेज, अ, के कारण ये विघटित हो जाता है और ये ओजोन जो है जब ये विघटित होता है तो ओजोन के विघटन से ऑक्सीजन अणु और नवजात ऑक्सीजन बनता है, यानी ऑक्सीजन अणु और साथ में ऑक्सीजन परमाणु बनता है। ये ओजोन इस ऑक्सीजन परमाणु से क्रिया करता है और ऑक्सीजन के दो अणु बना लेता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि किस तरह से इस, अ, यूवी किरणों के प्रभाव से ऑक्सीजन का जो अणु है वह विघटित होता है और विघटित होकर ऑक्सीजन अणु और साथ में नवजात ऑक्सीजन या ऑक्सीजन परमाणु में परिवर्तित होता है। ओजोन जो है इसके स्थायित्व के लिए, चूँकि ओजोन लेयर में ऑक्सीजन के संयोग से या ऑक्सीजन अणु का परमाणु के साथ संयोग होता है तो ओजोन का निर्माण होता है। तो इस लेयर में ओजोन के स्थायित्व के लिए नाइट्रोजन एवं ऑक्सीजन के साथ-साथ एक अन्य जो अणु है M, ये भी आवश्यक होता है। इस M अणु के कारण ही विकिरण जो है वो अतिरिक्त ऊर्जा को अवशोषित करता है और ओजोन के अपघटन को रोक सकता है। तो इस M की आवश्यकता जो है नाइट्रोजन ऑक्सीजन के साथ भी होती है ताकि ओजोन का जो स्थायित्व है वो बना रहे। तो इसका जो रिएक्शन है वो इस तरह से होता है, ऑक्सीजन परमाणु ऑक्सीजन अणु प्लस M करते हैं, यानी O plus O two plus M is equal to ozone अणु बना और M जो है वो बाहर निकल जाता है। तो ये जो M होता है यह ऑक्सीजन के स्थायित्व को बनाए रखने में मदद करता है।
यहाँ पर हम ये जानेंगे कि किस तरह से स्ट्रेटोस्फीयर में जो ऑक्सीजन है वो मात्रा के आधार पर केवल 10% ही रहती है या इससे ज़्यादा नहीं हो पाती है। तो ओजोन जो है वो ऑक्सीजन का ही एक बहुरूप है, यानी ऑक्सीजन को हम O2 के रूप में लिखते हैं और ओजोन को हम O3 के रूप में लिखते हैं। तो ये ऑक्सीजन का ही एक बहुरूप होता है जो कि अधिक क्रियाशील अणु है ऑक्सीजन की तुलना में, और पृथ्वी से लगभग 30 किलोमीटर की जो दूर तक की ऊंचाई होती है वहाँ के वायुमंडल में ये उपस्थित होता है। ओजोन की जो मात्रा है इसके नीचे के वायुमंडल में बहुत ही कम होती है, नगण्य होती है। सूर्य से आने वाली जो यूवी रेज होती हैं, अल्ट्रावायलेट किरणें होती हैं, पराबैंगनी किरणें होती हैं, ये ऊपरी वायुमंडल में ओजोन की सतह जो है वो अधिक सीमा तक उसको रोक पाती है। जैसे जैसे ओजोन की सतह जो है वो कम होती जाती है या ओजोन की सांद्रता जिस लेयर में कम होती जाती है तो यूवी रेज जो है वो पृथ्वी की सतह पर आने लगती है। तो ओजोन लेयर में यदि ओजोन की सांद्रता अधिक होगी तो यूवी रेज जो है वो डायरेक्ट पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाती है। यदि ओजोन लेयर का सांद्रण इस स्थिति में कम होगा तो जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं वो डायरेक्ट ही पृथ्वी पर पहुंचती है और पृथ्वी पर उपस्थित जो वनस्पति हैं, जीव जंतु हैं, उनको प्रभावित करती है। तो जब वो पृथ्वी पर उपस्थित वनस्पति जीव जंतुओं को प्रभावित करती है तो वायुमंडल पर भी निश्चित रूप से इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। तो ओजोन की सतह जो है इसको हम ओजोन मंडल के नाम से जानते हैं, यानी वायुमंडल की ऊपरी सतह पर जिस जगह पूरा ओजोन गैस होता है जो कि एक रक्षा कवच होती है पृथ्वी की, इसे हम ओजोन मंडल भी कहते हैं। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि लगातार प्रदूषण के बढ़ते जाने से इस ओजोन परत का धीरे-धीरे क्षय होता जा रहा है, इसका क्षरण हो रहा है। तो यह किस प्रकार से होता है या किन कारणों से होता है यह भी हम जानेंगे। तो ओजोन की जो परत होती है उसकी जो मोटाई है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है। जैसा हमने देखा कि ओजोन की का जो सांद्रण है वो यदि कम होता जाएगा तो अल्ट्रावायलेट किरणें जो कि सूर्य के प्रकाश से पृथ्वी तक पहुंचती हैं वो अधिक मात्रा में पहुंचेंगी। और चूँकि पृथ्वी से बहुत सारे ऐसे प्रदूषक पदार्थ निकल रहे हैं जिसकी वजह से ओजोन लेयर जो है वो लगातार क्षय होता जा रहा है और साथ ही अल्ट्रावायलेट रेज जो हैं वो पृथ्वी पर डायरेक्ट आ रही हैं जो कि जीव जंतु और वनस्पतियों पर बहुत ही बुरा प्रभाव डालती हैं। तो हम ये देखते हैं कि ये जो विघटनकारी पदार्थ होते हैं प्रायः जो जेट विमान है, रॉकेट, इनके द्वारा भी ये आते हैं और ओजोन को धीरे-धीरे ऑक्सीजन में परिवर्तित करते हैं। कुछ ऐसे विघटनकारी रसायन भी होते हैं जिसे हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC के रूप में भी जानते हैं। जो ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है ये प्रायः रेफ्रिजरेशन में, शेविंग जो फोम्स होते हैं, स्प्रे होते हैं या सफाई के जो रिएजेंट्स होते हैं उनमें इसका बहुत अधिक मात्रा में प्रयोग होता है। तो रेफ्रिजरेशन में जैसे हम देखते हैं कि एसी है या फ्रिज है तो इसमें से लगभग 15% पार्ट जो है वो इसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन का होता है। साथ ही जो शेविंग फोम होता है इसमें 24% होता है। सफाई एजेंट जो है उसमें भी 24% होता है और जो स्प्रे होते हैं इसमें 15% ये होता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं जो ये स्प्रे है वो प्रायः एरोसॉल स्प्रे होते हैं जिसमें कि 15% पार्ट जो होता है वो सीएफसी का होता है। तो सीएफसी का उपयोग जो है अपने आ, हमारे दैनिक जीवन में उपयोग में आने वाले बहुत सारी ऐसी वस्तुएँ हैं जिसमें सीएफसी का बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रयोग हो रहा है और ये भी एक बहुत बड़ा कारण है ओजोन लेयर के डिप्लेशन का। तो नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड्स होते हैं, क्लोरीन है, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये सारे जो रिएजेंट्स हैं ये भी ओजोन विघटनकारी केमिकल्स ही होते हैं। तो नाइट्रोजन परऑक्साइड जो होता है जिसे हम NO2 कहते हैं, ये NO2 direct ozone के कांटेक्ट में आता है और ओजोन को ऑक्सीजन में परिवर्तित करता है और नाइट्रोजन परऑक्साइड को नाइट्रिक ऑक्साइड अर्थात NO में परिवर्तित कर देता है। डॉक्टर इवानसन एक साइंटिस्ट है, उन्होंने कहा कि ग्रीन हाउस इफेक्ट के कारण पृथ्वी पर वापस आने वाली जो उष्मीय विकिरण होती है उसकी मात्रा सीएफसी की मात्रा में वृद्धि के साथ-साथ और ज़्यादा दुगनी होती जा रही है। यानी कहीं ना कहीं ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है इसका प्रभाव ओजोन लेयर के डिप्लेशन में बहुत ज़्यादा प्रभावकारी होता है। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के प्रकाश अपघटनी विघटन के कारण क्लोरीन मुक्त मूलक बनता है और क्लोरीन मुक्त मूलक के रूप में जब ये निकलता है, यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन से क्लोरीन, फिर ये ओजोन से क्रिया करता है। ओजोन से क्रिया करके ये आणविक ऑक्सीजन में परिवर्तित होता है। साथ ही जो क्लोरीन मोनोऑक्साइड है, क्लोरोन मोनो, क्लोरीन मोनोऑक्साइड जो मुक्त मूलक है उसका निर्माण यहाँ पर होता है। तो वातावरण में उपस्थित जो परमाणविक ऑक्सीजन है वो इस क्लोरीन के साथ या क्लोरीन मुक्त मूलक जो होता है उसके साथ ये क्रिया करता है, उसके साथ क्रिया करके ये ऑक्सीजन के अणुओं का निर्माण करता है और पुनः ये जो क्लोरीन मुक्त मूलक है उसको मुक्त करता है। तो इसके रिएक्शन को यदि हम समझेंगे तो ये जानेंगे कि जो ये C F two C L two है जिसे हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन कह सकते हैं या डाई क्लोरोडाइफ्लोरोकार्बन, डाइक्लोरोडाइफ्लोरोमेथेन, इस तरह से भी इसे हम कह सकते हैं।
तो ये जब विघटित हो रहा है तो ये विघटित होकर ये एक मुक्त मूलक बनाया C F two C L two एक डॉट लगा है, अर्थात ये एक मुक्त मूलक बना। साथ ही यहाँ पर एक और मुक्त मूलक बना क्लोरीन का, तो ये क्लोरीन मुक्त मूलक है। अब ये जो क्लोरीन मुक्त मूलक है ये ओजोन के साथ क्रिया करता है, यानी ओजोन लेयर को इफेक्ट डालता है, तो ओजोन का विघटन होता है। तो ये जो क्लोरीन मुक्त मूलक है, जैसे ही ये ओजोन के साथ क्रिया करता है तो यहाँ पर बनता है क्लोरीन मोनोऑक्साइड मुक्त मूलक यानी सी एल ओ, और ऑक्सीजन गैस निकलती है। ये जो क्लोरीन मोनोऑक्साइड मुक्त मूलक है, ये क्लोरीन मोनोऑक्साइड मुक्त मूलक ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होता है, परमाणविक ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होता है और ये परिवर्तित हो जाता है क्लोरीन मुक्त मूलक में। जब ये क्लोरीन मुक्त मूलक में परिवर्तित हुआ, इस दौरान हम देखते हैं कि ऑक्सीजन गैस भी बनती है। यहाँ पर ये जो क्लोरीन मुक्त मूलक बना है, ये ओजोन लेयर के डिप्लीशन का, उसके क्षय का बहुत बड़ा एक कारण बनता है। तो ओजोन मंडल में जब विघटन होता है तो ओजोन की सांद्रता धीरे-धीरे कम होने लगती है। जब ओजोन की सांद्रता कम होने लगती है तो वहाँ पर छिद्र का निर्माण होता है। इसे हम कहते हैं ओजोन छिद्र, यानी ओजोन का डिप्लीशन हुआ, ओजोन लेयर का, ओजोन का सांद्रण कम हो गया, तो उस जगह पर, उस लेयर में छोटे-छोटे ओजोन छिद्रों का निर्माण हो जाता है। ये जब ओजोन छिद्र बन जाते हैं तो यहाँ से हम देखते हैं कि पराबैंगनी जो किरणें होती हैं इस परत में से आर पार हो जाती हैं और हमारे ग्रह यानी कि पृथ्वी पर इसका डायरेक्ट प्रभाव देखने को मिल रहा है। तो यहाँ जो ये C F two C L two को हम फ्रेऑन्स भी कहते हैं, सी एफ सी भी कहते हैं, ये ओजोन विघटनकारी पदार्थ हैं और बहुत अधिक प्रभावकारी होते हैं। प्रकाश की उपस्थिति में ये जो सी एफ सी है ये कार्बन को विघटित कर देते हैं, कार्बन विघटित होते हैं और क्लोरीन मुक्त मूलक का निर्माण करते हैं, और ये क्लोरीन मुक्त मूलक जो है वो ओजोन को ऑक्सीजन में परिवर्तित कर देता है और इसी वजह से ओजोन लेयर का डिप्लेशन होता है।
अब हम पराबैंगनी किरणों का जो दुष्प्रभाव है उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहला ये है कि दृष्टि का क्षय होना, अर्थात आँखों की जो रोशनी होती है उस पर भी ओजोन परत के क्षय होने का बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि ओजोन परत क्षय से जो यूवी रेज है वो डायरेक्टली हमारी आँखों पर पड़ती हैं और आँखों की रोशनी चली जाती है और धीरे-धीरे कई तरह के दूसरे प्रभाव जो है वो आँखों पर पड़ने लगते हैं। ये देखा गया है कि ओजोन की मात्रा यदि वायुमंडल में एक प्रतिशत से कम हो जाए या ओजोन का जो सांद्रण है वो एक प्रतिशत से भी कम हो जाए तो व्यक्ति जो है वो दृष्टिहीन भी हो सकता है। दूसरा हम देखेंगे प्रतिरक्षा तंत्र पर प्रभाव।
ओजोन लेयर के अपक्षय का प्रतिरक्षा तंत्र पर भी बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। ओजोन लेयर जो है वो प्रतिरक्षा तंत्र को संदमित करती है या सप्रेस कर देती है, जिससे रोगों से लड़ने की जो क्षमता है वो कम हो जाती है या दूसरी बीमारियाँ भी जन्म लेने लगती हैं शरीर में। अगला बहुत ही घातक एक प्रभाव है पराबैंगनी किरणों का, जो कि ओजोन लेयर के अपक्षय से ही पृथ्वी तक पहुँचती है और त्वचा कैंसर का कारण बनती है। त्वचा का कैंसर प्रायः ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादा देखा गया है। ऑस्ट्रेलिया में जो मध्यम आयु वर्ग के जो लोग होते हैं, उनमें प्रायः देखा गया कि हर दूसरा व्यक्ति जो है वो त्वचा कैंसर का शिकार होता है और बूढ़े लोगों में भी ये बहुत अधिक फैल रहा है। तो जो ये त्वचा का कैंसर होता है, ये ओजोन लेयर डिप्रेशन के कारण ही है। ओजोन के छिद्र का बहुत अधिक प्रभाव त्वचा कैंसर के रूप में प्रकृति में पृथ्वी पर देखने को मिलता है। जैसे जैसे वृद्धावस्था आती जाती है वैसे वैसे त्वचा कैंसर जो है वो और ज़्यादा बढ़ता जाता है। या ऑस्ट्रेलिया में ही देखा गया है कि जो वृद्ध लोग हैं उनमें त्वचा का कैंसर बहुत अधिक फैला हुआ है। हमने ये देखा कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है वो ओजोन लेयर डिप्लीशन का मुख्य कारण होता है। तो उसके सब्स्टिट्यूएंट या प्रतिस्थापी के रूप में हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का प्रयोग किया गया है, एच सी एफ एस, ये ना यहाँ पर हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ये जो हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन है, चूँकि यहाँ पर क्लोरीन नहीं है तो इसका जो दुष्प्रभाव है क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण जो ओजोन लेयर डिप्लीशन हो रहा है उस पर थोड़ी सी कमी आ रही है। लेकिन फिर भी देखा गया है कि चूँकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन का प्रयोग इतना ज़्यादा हो चुका है तो समताप मंडल में ये क्लोरीन की मात्रा बहुत अधिक अभी भी फैली हुई है और बहुत लंबे समय तक ये क्लोरीन जो है वो रहता है। ये जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन के प्रतिस्थापी के रूप में प्रयोग में लाया जा रहा है। अब हम ओजोन छिद्र का निर्माण किस तरह से होता है ये जानेंगे। हमने ये देखा जो श्रृंखला अभिक्रिया होती है उसमें ये जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है या क्लोरीन मुक्त मूलक है या फिर क्लोरीन मोनोऑक्साइड मुक्त मूलक है, जिसको हम सी एल ओ डॉट या सी एल डॉट इस रूप में दर्शाते हैं, तो इन्हीं के कारण जो श्रृंखला अभिक्रिया है वो प्रारंभ होती है। समताप मंडल के सभी भागों में ओजोन की कमी के लिए ये जो मुख्य मुक्त मूलक है ये प्रभावी होते हैं। ओजोन छिद्र जो है वो अंटार्कटिका में अधिक दिखाई देती है, क्योंकि स्ट्रेटोस्फीयर या समताप मंडल के दूसरे भाग में जो क्लोरो मोनोऑक्साइड मुक्त मूलक है वो नाइट्रोजन के ऑक्साइड जो कि स्ट्रेटोस्फीयर में उपस्थित होते हैं, उनके साथ क्रिया करके और क्लोरीन मुक्त मूलक जो है वो स्ट्रेटोस्फीयर में प्रेजेंट जो मीथेन है इसके साथ क्रिया कर लेते हैं और नष्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर हम रिएक्शन को देखेंगे, जैसे सी एल ओ मुक्त मूलक है प्लस NO2 के साथ ये रिएक्ट हो गया तो C L O N O two बना और क्लोरीन मुक्त मूलक जो है वो मीथेन के साथ क्रिया कर लिया और मेथिल मुक्त मूलक और HCl के रूप में निकलता है। तो इस तरह हम देखते हैं कि जो नाइट्रोजन के ऑक्साइड है और मीथेन है, ये क्लोरीन मुक्त मूलक या जो मोनोक्लोरो ऑक्साइड मुक्त मूलक होते हैं उनके साथ ये क्रिया कर लेते हैं और नष्ट हो जाते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो क्लोरीन मुक्त मूलक है ये NO2 और मीथेन द्वारा नष्ट हो जाते हैं। ये जो क्लोरीन मुक्त मूलक है वो मीथेन और NO2 के द्वारा नष्ट हो गए, तो यहाँ पर इसकी जो सांद्रता होती है ये ओजोन के साथ अधिक क्रिया नहीं कर पाते हैं और ओजोन पे लेयर का जो अपक्षय है उसका जो संकट है वो थोड़ा कम हो जाता है। तो इस प्रकार से जो श्रृंखला अभिक्रिया है वो रुक जाती है। अंटार्कटिका जो क्षेत्र होता है वहाँ पर वायुमंडल की जो परिस्थितियाँ होती हैं वो अलग होती हैं। यहाँ पर प्रायः देखा गया है कि ठंड के समय में PSC या पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स ये बन जाते हैं। तो प्रायः ठंड के समय हम देखते हैं कि यहाँ दो प्रकार से बादल का निर्माण होता है। एक बादल जो है वो हम देखते हैं कि माइनस सेवेंटी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड पर बनता है और यहाँ पर कुछ ठोस रूप में जो नाइट्रिक एसिड है या हम देख रहे हैं hydrated nitric acid H N O three dot three H two O, इस तरह से कुछ कंपोनेंट जो है वो यहाँ पर इस बादल में दिखाई देते हैं। दूसरे प्रकार का जो बादल है वहाँ हम देखते हैं कि लगभग माइनस एट्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पर ये बनता है और यहाँ पर कुछ बर्फ भी होती है क्योंकि माइनस एट्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है ये। और यहाँ पर क्लोरीन नाइट्रेट, HCl, HOCl और Cl2 में अभिक्रिया होती है। तो इसमें जो रिएक्शन होता है वो इस तरह से होता है, C L O N O two plus H two O is equal to H O C L यानी हाइपोक्लोरस एसिड और नाइट्रिक एसिड बना। फिर C L O N O two H C L से रिएक्ट होता है और क्लोरीन और नाइट्रिक एसिड बनता है। यहाँ पर जो हाइपोक्लोरस अम्ल या जो आणविक क्लोरीन बना है, ये जो हाइपोक्लोरस अम्ल है या जो Cl2 है, इसका जो निर्माण हुआ यहाँ पर HOCl के साथ साथ आणविक क्लोराइड का जो बनना है वो आसानी से वापस सक्रिय क्लोरीन के साथ जो है वो अनुकूल दशा में बदल जाती है, यानी फिर से श्रृंखला अभिक्रिया जो है वो शुरू हो सकती है और ओजोन की क्षति जो है वो लगातार होती रहती है।
अंटार्कटिका में हम देखते हैं कि ओजोन का क्षय किस प्रकार से हो रहा है। तो अंटार्कटिका में हमने देखा कि जो वायुमंडल की जो परिस्थितियां हैं वो दो अलग-अलग तरह के बादलों के बनने के कारण अलग तरह की होती है। प्रायः शीत ऋतु में यहाँ पर विशेष प्रकार के बादल बन जाते हैं जिसे हम ध्रुवीय समताप मंडल बादल या स्ट्रेटोस्फेरिक जो क्लाउड्स है वो कहे जाते हैं। तो ये बादल जो है वो लंबी गहरी जो अंटार्कटिका होती है वहाँ पर जो सर्दी में ओजोन है वो नहीं बन पाता है और इसी के कारण यहाँ पर जो बर्फ के क्रिस्टल के बादलों का जो अभ्र होता है वो हम देख रहे हैं कि माइनस एट्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पर ये बनता है। और यहाँ पर बहुत अधिक जो रिएक्शन है वो हम देख रहे हैं कि क्लोरीन और HOCl का बनना यहाँ पर प्रभावी हो जाता है। तो ये जो रिएक्शन है वो इस तरह से होगा, ClO plus NO2 से बनता है ClONO2 और फिर Cl plus CH4 से बनता है मेथिल मुक्त मूलक और HCl। और यहाँ पर फिर से हम देखेंगे कि जो ClONO2 है ये फिर से जल से क्रिया करके HOCl और HNO3 बना लेती है और ClONO2 फिर से HCl से रिएक्ट होकर के आणविक क्लोरीन और HNO3 बना लेती है। तो ये रिएक्शन जो हमने देखा कि कैसे अंटार्कटिका जो क्षेत्र है वहाँ ओजोन का जो छिद्र है वो अधिक मात्रा में प्रभावी होता है शीत ऋतु में, जब वायुमंडल में जो मौसम होता है वो अलग तरह का होता है वहाँ का, तो इसलिए जो ओजोन छिद्र का निर्माण है वो अधिक प्रभावी हो जाता है। जब सितंबर का मंथ होता है तो वहाँ पर सूर्य नजर आता है, तो ऐसी स्थिति में जो अणु होते हैं वो प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया द्वारा विघटित हो जाते हैं। तो ये जो HOCl है, जैसे ही इसमें प्रकाश रासायनिक क्रिया होती है तो इससे OH मुक्त मूलक और Cl मुक्त मूलक बनता है। वैसे ही जो आणविक क्लोरीन है ये फिर प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया करता है और परमाणविक मुक्त मूलक क्लोरीन के रूप में यहाँ पर बन जाता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों ही क्रियाशील जो क्लोरीन परमाणु हैं वो ओजोन को वापस मुक्त कर देते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो ध्रुवीय समताप मंडल है वो बादलों के कारण हवा का उसमें बहुत अधिक सघन एक भंवर जैसा बन जाता है। ये भंवर जो है अंटार्कटिका के चारों ओर जो समताप मंडल है उसमें बनता है, जिसे हम ध्रुवीय चक्रवात के रूप में जानते हैं। तो ये जो ध्रुवीय चक्रवात है ये अंटार्कटिका में बनता है। ये इतना कठोर होता है कि अंटार्कटिका को उसके चारों ओर जो ओजोन युक्त जो पूरा हवा का अध्रुवी भाग होता है उससे उसको अलग कर देता है। तो इस तरह ओजोन छिद्र यहाँ पर भर नहीं पाता है, क्योंकि ओजोन लेयर ही वहाँ पर बन नहीं पा रहा है, ओजोन युक्त हवा जो है वो अध्रुवी भाग से अलग हो गया, तो ओजोन छिद्र यहाँ पर भर नहीं पाता है। तो इस प्रकार जब हम देखते हैं अंटार्कटिका में ओजोन छिद्र का नहीं भर पाना, इसका मुख्य कारण है कि यहाँ किस तरह से ध्रुवीय चक्रवात बनता है।
जब बसंत होता है, बसंत के बाद सूर्य के प्रकाश की तीव्रता बढ़ती है तो ये जो भंवर है वो टूट जाते हैं। तो इससे जो ओजोन युक्त हवा चारों तरफ से वातावरण से तुरंत जाकर ओजोन छिद्र को भर देती है। तो जब ये चक्रवात बनता है तो उस समय ओजोन बन नहीं पाता है, ओजोन वहाँ पर भर नहीं पाता है ओजोन छिद्र को। लेकिन बसंत ऋतु के बाद जब सूर्य की रोशनी पड़ती है तो ओजोन की सांद्रता बढ़ती है और इस तरह से ओजोन लेयर जो है वो भरने लगता है।